हम बात करेंगे हिंदी निबंध का उद्भव और विकास। हिंदी निबंध के विकास की कोई प्राचीन परंपरा नहीं है। इसका आरंभ गद्य के विकास के साथ साथ माना जाता है। गद्य कवीना निकष वदंती संस्कृत की सूक्ति में गद्य को कवियों की कसौटी कहा गया है। तो आचार्य शुक्ल ने निबंध गद्य की कसौटी है कहकर निबंध की महत्ता को स्थापित किया है। मूलतः निबंध शब्द का अर्थ है रोकना या बांधना। यह अंग्रेज़ी के एसे के अर्थ में भी प्रयुक्त होता है। निबंध की परिभाषा के बारे में जो विविध मत दिए गए हैं, उनके बारे में मैं पहले भी व्हाट्सएप ग्रुप पर विस्तार से बता चुकी हूँ। आज हम उसके आगे आरंभ करेंगे कि उसका उद्भव और विकास किस प्रकार से हुआ। सर्वप्रथम इसके अंदर आएगा भारतेंदु युग। निबंध साहित्य का हिंदी में श्री गणेश भारतेंदु के समय से और उन्हीं के द्वारा मानना चाहिए। भारतेंदु से पूर्व राजा शिव प्रसाद सिंह ने राजा भोज का सपना नामक निबंध लिखा, किंतु इसमें निबंध के तत्वों का अभाव है। भारतेंदु जी ने पत्र पत्रिकाओं के माध्यम से न केवल निबंध नुमा रचनाओं को प्रकाशित किया, वरन अपनी मित्र मंडली के लेखकों को प्रेरित कर लिखवाया भी करते थे। इस युग के हरिश्चंद्र पत्रिका, कवि वचन सुधा, ब्राह्मण, हिंदी प्रदीप, आनंद कादम्बिनी पत्र पत्रिकाओं में भारतेंदु और उनके मंडल के लेखकों के निबंध बहुतायत से प्रकाशित होते रहे। इन निबंधों में चिंतन और व्यवहार जगत के प्राय सभी विषयों का समावेश रहता था। भारतेंदु जी ने स्वयं धर्म, संस्कृति, समाज, राजनीति, साहित्य, जीवन यात्रा, जीवन चरित्र, ज्ञान विज्ञान सभी विषयों पर लिखा। भारतेंदु युग के अंदर अन्य लेखकों के रूप में बालकृष्ण भट्ट, प्रताप नारायण मिश्र, पंडित बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन, पंडित अंबिका प्रसाद व्यास, राधाचरण गोस्वामी, बाल मुकुंद गुप्त का नाम लिया जा सकता है। इन निबंधकारों ने साहित्य और समाज के प्रति अपना दायित्व अच्छी तरह निभाया। निबंधों के द्वारा इन लेखकों ने सामाजिक और राष्ट्रीय पुनर्निर्माण की चुनौतियों का सफलतापूर्वक सामना किया।
भारतेंदु जी के निबंधों में स्वर्ग विधानसभा का अधिवेशन, लेवी प्राण लेवी, पांचवें पैगंबर इत्यादि उल्लेखनीय निबंध हैं। भारतेंदु जी ने विषय के अनुरूप ही भाषा का प्रयोग किया है। उनके निबंधों की भाषा मार्मिक, अभिव्यंजना और सजीवता से परिपूर्ण है। बालकृष्ण भट्ट ने आत्मनिर्भरता, सहानुभूति, आशा, मेला ठेला इत्यादि निबंध लिखे। इनके निबंधों में विषय की व्यापकता, विचारों की मौलिकता और शैली की रोचकता है। प्रताप नारायण मिश्र ने दान, जुआ, ईश्वर की पूर्ति इत्यादि निबंध लिखे। इन्होंने अपने निबंधों में मुहावरों और कहावतों का प्रयोग किया है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार हास्य विनोद की प्रवृत्ति इस काल में प्राय सभी लेखकों में थी। भाषा की शिथिलता और व्याकरण की त्रुटियों के बावजूद भी लेखक के व्यक्तित्व का सहज समावेश होने के कारण भारतेंदु युग के निबंध अत्यंत रोचक और आत्मीयतापूर्ण हैं।